Hello guys and welcome back to our YouTube channel. तो आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं Indian Bank के स्टॉक के बारे में। आज के दिन में शानदार तेजी देखने को मिली है। स्टॉक जो है लगभग 4.88% जो है ऊपर के लेवल पे कारोबार करता हुआ दिखाई दे रहा है। करंट प्राइस की बात करेंगे तो 324.50 इसकी करंट प्राइस भी चल रही है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं ब्रेकआउट तो हमें देखने को मिल चुका है। ये जो चार्ट आप देख रहे हो वन डे टाइम फ्रेम में हमने सेट कर लिया है। पहले एनालिसिस कर लेते हैं इसका लास्ट फोर ईयर का financial ट्रेंड, फिर इसके बाद में जो है टेक्निकल चार्ट पे भी एनालिसिस कर लेंगे। Financial ट्रेंड की बात करेंगे तो 2019 से 2022 तक का डेटा हमारे सामने शो कर रहा है। अगर हम कंपेयर करते हैं 22 को 21 के साथ में तो आप देख सकते हो रेवेन्यू और प्रॉफिट में दोनों में काफ़ी अच्छी ग्रोथ हमें देखने को मिल रही है। और सबसे मेन जो इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, नो रेड फ्लैग दिखाई दे रहा है। जब भी आप कोई भी स्टॉक में एंट्री का प्लान करते हैं तो एक बार ज़रूर नो रेड फ्लैग चेक कर कर ही उसमें एंट्री का प्लान करें। फोरकास्ट की बात करेंगे तो नाइन एनालिस्ट जो है हमें यहाँ पे 89% बाइंग की सलाह दे रहे हैं, जो कि काफ़ी अच्छी सलाह हम इसको कंसीडर कर सकते हैं। तो टेक्निकल चार्ट पे चलते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं पिछले दो दिन से काफ़ी शानदार तेजी हमें स्टॉक में देखने को मिल चुकी है। फाइनली हमें यहाँ पे 305 के जो रेजिस्टेंस था यहाँ पे ब्रेकआउट भी देखने को मिला। इसके चलते आज के दिन में भी काफ़ी अच्छी तेजी देखने को मिल रही है। पॉसिबिलिटी ज़्यादा रहेगी अगेन हमें फर्दर यहाँ से स्टॉक में तेजी देखने को मिल जाए, क्योंकि financial ट्रेंड भी स्ट्रांग है, कंपनी ओवरऑल financial से भी जो है बहुत ही अच्छी दिखाई दे रही है। तो फ्रेश एंट्री का प्लान करना चाहते हैं तो 300 के नीचे का एसएल रख के ही आप इसमें फ्रेश एंट्री का प्लान करें। एमएसीडी इंडिकेटर की भी बात करेंगे तो एमएसीडी इंडिकेटर भी हमें मजबूती के सिग्नल देता हुआ दिखाई दे रहा है। दोस्तों अभी तक आपने AngleOne में demat account ओपन नहीं किया है तो लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, उस लिंक का यूज़ करके आप फ्री में demat account भी ओपन कर सकते हैं। और भी ऐसे बहुत सारे वीडियोस जो है हमारे यूट्यूब चैनल पे अपलोड किए गए। अगर आप उन वीडियोस को नहीं देखें तो उन वीडियोस को भी जरूर वॉच करें। अगर सीखना चाहते हैं स्टॉक मार्केट बेसिक से लेकर एडवांस तक तो जो हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, वहाँ पे आप उस कॉन्टैक्ट नंबर से हमें जो है कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों हम चलते हैं AngleOne ऐप में। आ चुके हैं ऐप में। ऐप में आने के बाद वॉच लिस्ट में आके सर्च बॉक्स में स्टॉक का नाम सर्च करके ऐड कर लेना है। हमने पहले से Indian Bank को ऐड करके रख लिया है, उस पर हम टैप करेंगे। टैप करने के बाद कुछ इस तरह से इंटरफेस शो करेगा। सिंपली हमें बाय पे टच करना है। <clears throat> बाय पे टच करने के बाद अगर आप स्टॉक को बाय करके होल्ड करना चाहते तो आप डिलीवरी में करेंगे, same day by same day sell करना चाहते तो आप इंट्रा डे में करेंगे। यहाँ पे हमें क्वांटिटी एंटर करनी है। मान लीजिए हमें यहाँ पे इसकी 50 क्वांटिटी चाहिए तो यहाँ पे हम 50 क्वांटिटी एंटर, एंटर करेंगे। नीचे में लिमिट और मार्केट का ऑप्शन दिया। लिमिट यानी कि स्टॉक को आप अपने मनपसंद प्राइस पर खरीद सकते हो। जैसे कि स्टॉक की प्राइस चल रही है 320, अगर आप इसको बाय करना चाहते हैं 315 पे तो यहाँ पे आप एंटर करेंगे। जब भी स्टॉक की प्राइस यहाँ पे आ जाएगी आपका ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाएगा। अब मार्केट रेट क्या होता है? मार्केट रेट यानी कि जो भी स्टॉक की करंट प्राइस चल रही होती है उसी पे डायरेक्टली आपका ऑर्डर जो है एग्जीक्यूट हो जाता है। सिंपली हमें बाय पे टच करना है। बाय पे टच करने के बाद कंफर्म आ जाएगा। कंफर्म पे टच करने के बाद हमारा ऑर्डर जो है सक्सेसफुली एग्जीक्यूट हो जाएगा। सेम प्रोसेस रहेगी इंट्रा डे के लिए भी। दोस्तों ये जो वीडियो बनाई गई है सिर्फ और सिर्फ educational पर्पज़ के लिए बनाई गई है। जब भी आप कोई भी स्टॉक में एंट्री बनाए तो अपने financial advisor से कंसल्ट करके ही इसमें एंट्री बनाए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।